I.Qlevel बढ़ाने के लिए सोने से पहले का आधा घंटा बहुत जरूरी होता है। आप लाइफ में किसको किसको I love you बोले हैं, कभी भूले हैं? <laughs> नहीं। कौन कौन आपको मारा है या कुछ उल्टा सीधा बोला है, नहीं भूलते। प्यार मोहब्बत आपको हो ही जाता है, ये उम्र की गलती है। I.Qlevel क्या होता है? देखिए I.Qlevel क्या होता है, अच्छा क्वेश्चन है। आप बस बस इसका जवाब दे लेने दीजिए, फिर पूछे। I.Qlevel क्या होता है? इस ब्रेन का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा जो होता है सेरिब्रम होता है। सेरिब्रम ही हमारे मेमोरी को कंट्रोल करके रखता है। जिसकी मेमोरी अच्छी होती है उसे पढ़ाई लिखाई की चीज़ें, हर चीज़ें याद रहती हैं। तो इसको नापने का भी कोई ना कोई एक यूनिट होना चाहिए ना। जैसे हम आपको गेहूं देंगे तो तुरंत ही उसको किलो में नापिएगा, चावल देंगे तो किलो में नापिएगा, कपड़ा देंगे तो मीटर में नापिएगा, गैस देंगे तो वॉल्यूम में नापिएगा, एमएल में नापिएगा, लीटर में पानी नापिएगा। उसी तरह से हम कितना देर याद रखते हैं इसको कार्टेक्स में नापते हैं। जिसका कार्टेक्स ज्यादा उसको कहते हैं कि ससुरा बहुते इसका दिमाग तेज है, यानी इसका I.Qlevel ज्यादा है। और जिसका कार्टेक्स यानी याद रखने की क्षमता कम है उसे कहते हैं कि इसका कार्टेक्स कम है, यानी I.Qlevel इसका कम है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? किसी को दिक्कत? अब हम आपको एग्जाम्पल देते हैं। आपकी लाइफ में बहुत सारे टीचर आए होंगे, कुछ टीचर आपको नोट्स खोल के पढ़ाते हैं। कोनो किताब उताब नहीं है जी यहाँ, कोनो किताब ना है, खाता बुक में देना यहाँ, इसी को समझा देते। देखो ये हिसाब किताब वाला किताब है, दिवाली के समय हिसाब किताब फाइनल होता है ना सबका सैलरी उलरी का, तो कुछ टीचर को देखिएगा ना तो ऐसे एक किताब लेके रखे रहेंगे लोग, और इसी में देख के पढ़ा देंगे। बाबू देखो नर्वस सिस्टम का दो गो पार्ट होता है, दो गो ना तीन गो होता है, नर्वस सिस्टम का तीन गो पार्ट होता है, है। ऐसे लोगों का मतलब ये खाता बुक रख दो भाई, इसका हिसाब दिवाली में हो जाएगा। तो ये ऐसे लोगों का इस I.Qlevel कम है। लेकिन कुछ लोगों को देखेंगे आप, उनको किताब उताब से मतलब नहीं होता। जैसे आप इलाहाबाद यूनिवर्सिटी कभी जाइए तो देखिए, या बड़े टीचर आईआईटी वगैरह जाएंगे, बहुत एकदम टीचर आते हैं आराम से, कोई नोट सोर्स कुछ नहीं, आया पढ़ाना चालू किया, एकदम मस्त इंजॉय करके चला गया। तो इनका I.Qlevel ज़्यादा होता है। I.Qlevel बढ़ाने के लिए हम आपको बताए भी थे, दिमागीन खाइए अच्छा रहता है, एक ही तरह की सोच मत सोचिए अच्छा रहता है, समझा गया। प्यार वगैरह के चक्कर में मत रहिए, अच्छा होता है। देखिए प्यार मोहब्बत आपको हो ही जाता है, ये उम्र की गलती है। लेकिन सही क्या है कि आपके अंदर एक समझदारी रहनी चाहिए कि भाई साहब ये उम्र की गलती है तो इसे गलती भरी स्वीकार कीजिए, अपने आप को जीवन साथी बनाने की कोशिश मत करिए। बस ये एक समाज के लिए गलत है, हमारी संस्कृति के लिए नहीं है, तो आप करते हैं तो छुप के ही रहिए। एक इस लेवल के रखिए कि भाई हमारी लाइफ अलग है, तुम्हारी लाइफ अलग है, तुम टेम्पोररी आए हो, नहीं तो इसमें चल जाओगे। लेकिन अगर ये प्रेम मोहब्बत में पड़ेंगे तो हाइपोथैलेमस एक्टिव होगा, पूरा नर्वस सिस्टम को चौपट कर देगा। समझ में आ गया कि नहीं I.Qlevel क्या होता है? अब आप बताएंगे I.Qlevel किसका अच्छा है, I.Qlevel कैसे बढ़ाएंगे? तो याद रखिए I.Qlevel बढ़ाने के लिए सोने से पहले का आधा घंटा बहुत जरूरी होता है। सोने से पहले आधे घंटे दिन भर में जितना काम किए हैं उसको सुबह से रात तक देखते रहिए। एक बार रिवाइज मारिए कि सुबह उठे थे, ये किए थे, इसके बाद पढ़े थे, क्या क्या पढ़े थे, khan Sir ये पढ़ाए थे, आप कहीं मैथ पढ़े होंगे उसको सोचिए मैथ में क्या पढ़ाया गया था, खटाखट खटाखट।
आपको सोचना ही है ना, सोचने में कितना टाइम लगता है, खटाखट। तो अगर इसको रिवाइज करते रहेंगे, गिन के बयालीस दिन में आपका I.Qlevel तेज हो जाएगा। फिर आप कहेंगे कि सर जी हमरो बिना किताब का याद हो गया, और अगर यही खत्म हो जाएगा तो क्या कहिएगा, आपका भी I.Qlevel गिर जाएगा। सपना कैसे आता है? ये सोचा ब्रेन की वजह से आता है। थके नहीं रहेंगे ना, नींद अच्छी नहीं रहेगी तो सपना आने लगेगा, क्योंकि ब्रेन कभी रेस्ट नहीं करता है। टॉपिक भूल जाते हैं, मतलब आपके दिमाग में दूसरा टॉपिक चलता है। आप लाइफ में किसको किसको I love you बोले हैं, कभी भूले हैं? <laughs> नहीं। कौन कौन आपको मारा है या कुछ उल्टा सीधा बोला है, नहीं भूलते हैं। रीजन क्या है, आप कितनी बार किसी चीज़ को रिवाइज मारते हैं? इक्कीस दिन के अंदर अगर आपका दिमाग कभी किसी चीज़ को रिवाइज मार दिया ना, तो फिर वो भूलने नहीं देगा अगले दो महीने तक। यानी हर इक्कीस दिन पे उसको रिवाइज मारते रहिए, मारते रहिए, मारते रहिए। और अगर हर सात दिन पे मारेंगे ना तो वो एकदम फिक्स हो जाएगा, एकदम फिक्स हो जाएगा। हम लोग को क्या है भैया, दिन रात पढ़ाते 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 आदमी पगला जाता है। इसलिए अब कोई नींद में भी पूछेगा khan Sir स्वायत्त तंत्रिका तंत्र किसे कहेंगे, तो हम कहेंगे, स्वायत्त में कुछ नहीं आएगा, पेरी ये आ जाएगा आपका सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक, बस यही आ जाएगा। क्यों इतना जल्दी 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 रिवाइज मारा आदमी कि ये हमारा सब कॉन्शियस माइंड में घुस गया है। सब कॉन्शियस, देखिए कॉन्शियस माइंड उसे कहते हैं जिस पर हमारा कंट्रोल रहता है। जैसे हमसे कोई पूछेगा कि आ, आप भी अगर पूछेंगे कि khan Sir जो एक हफ्ता क्लास नहीं लिए थे कहाँ थे, तो हम सोचने लगेंगे ये स्टूडेंट है, इससे हर बात क्या बताएगा आदमी कि किस डॉक्टर के पास थे, कहाँ गए थे। नॉर्मल बोल देंगे बाबू थोड़ा सा मेडिकल हेल्थ इशू था इसलिए चले गए। लेकिन अगर मम्मी पापा पूछेंगे तो उनसे हर चीज़ बताएंगे। तो जो चीज़ हमारे कंट्रोल में नहीं रहता है वो उसे क्या कहते हैं, सब कॉन्शियस माइंड। जैसे कोई हमारा नाम पूछेगा खटाक से बता देंगे khan Sir, समझ में आ गया कि नहीं आएगा। ओरिजिनल नाम तो आपको भी नहीं बताते हम लोग यहाँ पे। तो सब कॉन्शियस माइंड में घुसा दीजिए जो चीज़। जैसे आप स्टेशन पे उतरिए या बस स्टैंड पे उतरिए, अपने घर जाने के लिए कभी रास्ता याद किए हैं? हाँ, इसके बाद दाहिने मुड़ना है, बाएं मुड़ना, आप फोन पे बतियाते भी चले जाते हैं। तो जब कभी किसी चीज़ को बहुत बार रिवाइज मार देते हैं तो वो चला जाता है सब कॉन्शियस माइंड में, फिर आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। सपना कैसे आता है? जब आप थक, जब आपकी नींद अच्छी नहीं होती है तब। नींद प्रॉपर लिया कीजिए, नींद में कोई कमी नहीं आनी चाहिए। आप जिस दिन बहुत ज़्यादा थके रहेंगे उस दिन कोई सपना नहीं आता है। हम लोग का जब ऑफलाइन क्लास रहता था, सुबह सात बजे से रात नौ बजे तक पढ़ाता था आदमी, जो ने करवट सोता था उधरे उठ जाता था, सपना का नाम ही नहीं आता था। समझ करें। एक चीज़ पूछ रहे हैं सर, कोमा क्या चीज़ होता है और सर दर्द क्यों करता है? जब भी आपके बॉडी में ऑक्सीजन की कमी आएगी वो चीज़ दर्द करने लगेगा। जैसे आप दौड़ेंगे तो दौड़ेंगे तो आप सांस ज़्यादा नहीं ले पाते, ऐसे लेते हैं तो बॉडी में सांस नहीं पहुंच पाता और हाथ पैर में आपके लैक्टिक एसिड जम जाता है, जिसलिए दर्द करने लगता है। तो जब कभी भी मेहनत करने लगेंगे या फिर एक दब हो जाएगा तो ब्रेन दर्द करने लगता है। दूसरा, कोमा क्या होता है? ब्रेन हमेशा वर्किंग करते रहता है, अगर वो रेस्ट में चला गया तो उसी को कोमा कहते हैं। अब परमानेंटली रेस्ट में चला गया तो मरिए जाएंगे। बेहोशी में क्या होता है कि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड का संपर्क टूट जाता है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड का संपर्क टूट जाता है तो उसी को क्या कहते हैं, बेहोश हो गया है। पानी उनी छिड़केंगे ना तो स्पाइनल कॉर्ड में उसमें संपर्क जुड़ जाएगा, लेकिन ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड काम ही नहीं कर रहे हैं तो कोमा में चले गए। कोमा को हाफ डेथ कहा जाता है, आधा मरा हुआ व्यक्ति है। जो व्यक्ति कोमा में चला जाता है ना, कोई जरूरत नहीं है, जरूरी नहीं है कि वापस आएगा ही आएगा, लेकिन बेहोश है तो कोई दिक्कत नहीं, पानी फेंकिए मार देगा। उसको कहते हैं लोग बिहार में लोग दांत लग गया, फीट मार दिया, पानी फेंकिए सही हो जाता है। ये क्या करता है, मोटर नर्व्स, देखिए ये ऑर्डर लेके आता है, ऑर्डर देता है ये किससे? ब्रेन से ऑर्डर देता है किसको? बॉडी को, बॉडी को ये ऑर्डर देता है। और सेंसरी नर्व्स क्या होते हैं सब? ये ऑर्डर को रिसीव करते हैं सर। ये क्या करते हैं सर? सेंड। ये देखिए, जैसे मान लीजिए यहाँ कोई मच्छर काट रहा है, यहाँ क्या कर रहा है? मच्छर काट रहा है, तो सोच रहा ब्रेन को कैसे पता चलेगा मच्छर काट रहा है? या पिछुआ मच्छर काटता है तो बिना देख ले आप जान जाते हैं मच्छर काट रहा है। जैसे पढ़ रहे हैं अचानक से ऐसे मारते हैं, देखने गए थे मच्छर है, लेकिन आप जान जाते हैं सोच रहा मच्छरवे काट रहा है। कहीं नहीं कहते हैं कि सांप काट रहा है क्या, नहीं, क्योंकि ये सेंसरी नर्व है, ये सेंस करने का काम करता है। इसको पता है कि मच्छर काटने का दर्द कैसा होता है, तो ये सेंस करेगा। जैसे जैसे मान लीजिए यहाँ मच्छर काटा ना, तुरंत मैसेज भेज देगा किसको? ब्रेन को। यानी ये बॉडी से कहाँ मैसेज भेजता है? ब्रेन को। ब्रेन ब्रेन को कहता है। बॉडी से किसको भेजेगा? ब्रेन को, कि देखिए तो कौन चीज चुभ रहा है। तो ब्रेनवा का जो सेरिब्रम है वो करा तो याद है कि मच्छर चुभ रहा है, तो ब्रेन को पता चलेगा सोचा मच्छर चुभ रहा है, तो ब्रेन ऑर्डर देगा किससे? मोटर नर्व से। ब्रेन किसको ऑर्डर देगा? बॉडी को, हाथ को कहेगा मार तो। तो जैसे इधर से मच्छर काटा, सेंस करेगा सेंसरी नर्व्स, सेंस करेगा सेंसरी नर्व, तुरंत मैसेज भेजेगा ब्रेन को। अब ब्रेन कहेगा ऑर्डर देगा हाथ को मार तो, और देखेंगे तो मर जाएगा। यहाँ मारेंगे क्योंकि दूध तरीके मच्छरवा का यहाँ फोटोकॉपी हो गया, मच्छरवा कहाँ गया? तो आदमी खोजता है कहाँ गया, और फिर मार देता है, ससुरा काट रहा था हमको यहाँ पर। समझ आ गया? यही दोनों मेन होते हैं सब, ये मेन होते हैं सब। समझ आ गया? जैसे सीधी सी बात, मान लीजिए आपको कोई पीछे से ऐसे मार दिया, ऐसे मार दिया, तुरंत सेंस ऑर्गन कहेगा, सॉरी सेंस करेगा, सेंसरी क्या करेगा? सेंस करेगा, कहेगा कोनो मारा है, तो ब्रेन पीछे देखेगा, कहेगा अरे यार तुम है, इधर आओ इधर आओ, समझ गया? और वही पता चला कोनो जान पहचान का नहीं है, तुरंत ब्रेन ऑर्डर देगा किससे? मोटर नर्व से, जो हम जानते भी नहीं, एक तमाचा धो देंगे उसको, काहे मारा रे? समझ में आ गया कि नहीं आ गया? किसी को दिक्कत? तो बॉडी से ब्रेन में सेंस कराता है सेंस ऑर्गन, और ऑर्डर देता है मोटर नर्व्स। फालिज मारना सुने, किसी को फालिज मार दिया ससुरा वहां का सेंसरी नर्व से खत्म हो जाता है, सेंसे नहीं रह जाता है, तो एंगल लेके घूमता है ऐसे, कौन चीज हो गई लो बाबा के फालिज मार दे लो, मतलब वहां का सेंस सेंसरी नर्व्स काम करना छोड़ दिया है, सेंसरी नर्व्स काम करना छोड़ दिया, बुढ़ौती में ही बहुत होता है। अब बताइए, यहाँ पर कहीं मान लीजिए नाखून है, आप नेल कटर से काट रहे हैं, आ कहीं ज्यादा बकोट लिया हचाक से, तो यहाँ का सेंसरी नर्व कहेगा रे बकलोलवा ज्यादा काट दिया यहाँ पे, तो ये ऑर्डर देगा ए नेल कटर हटा हटा हटा। कभी देखे हैं कैसे छुरा घोंप रहे हैं और घोंपते जा रहे हैं घोंपते जा रहे हैं, नहीं, जैसे घोंपेंगे तो वो सेंसरी सेंस करने के लिए भेज देगा कि देख बकलोलवा अपने को घोंप रहा है, तो ऑर्डर देगा ना, अपने को नहीं ना घोंपा जाता है, दूसरे को घोंप दो। समझ में आ गया? किसी को दिक्कत? ये क्या करता है?
Brain to body, brain to body motor nerves, brain to body motor nerve. और सेंस करेगा, सेंसरी किसको भेजेगा? ब्रेन को। समझ में आ गया कि नहीं? ऐसे सुना मिक्स नर्व्स हुआ, दोनों काम करता है। मिक्स नर्व्स क्या करता है? दोनों काम करता है, ले आने ले जाने दोनों का काम करता है। जब कभी भी इसमें गड़बड़ी आ जाए, इसमें गड़बड़ी आ जाए या इसमें गड़बड़ी आ जाए, तो भगवान एगो सेफ्टी के लिए दिया है, ये दोनों का काम कर देता है, इसलिए नाम है इसका मिक्स नर्व्स। ब्रेन हेमरेज होता है, ब्रेन में ना बहुत छोटी छोटी नसें होती हैं, बहुत पतली पतली नसें, वो नसें फट जाती हैं, उसी को क्या कहते हैं? हेमरेज कहते हैं। हेमरेज का मतलब होता है एक चीज का दूसरे चीज में आके टच हो जाना। तो नसें बहुत पतली होती हैं, फूल के दूसरे में टच होती हैं, जिससे रगड़ के कारण फट जाती है, तो उसी को कहते हैं ब्रेन हेमरेज, और व्यक्ति की मौत हो जाती है। ब्रेन में कैंसर हो ही नहीं पाता है, ट्यूमर होता है और व्यक्ति की मौत हो जाती है।